हेलो बच्चों, तो आप लोगों का हमारे चैनल पर स्वागत है। हम लोग कक्षा 10 की हिंदी पढ़ रहे हैं। आज हम लोग जा रहे हैं कवि मैथिलीशरण गुप्त, इनका जीवन परिचय पढ़ेंगे, जिसमें प्रश्न है, कवि मैथिलीशरण गुप्त का जीवन परिचय दीजिए, उनकी काव्य कृतियों के नाम लिखिए। इसका उत्तर है जीवन परिचय। राष्ट्रकवि मैथिलीशरण गुप्त हिंदी काव्य जगत के अनुपम रत्न हैं। इनका जन्म सन 1886 ईस्वी में चिरगांव, झांसी में हुआ था। इनके पिता सेठ रामचरण गुप्त बड़े ही धार्मिक, काव्य प्रेमी और निष्ठावान व्यक्ति थे। पिता के संस्कार पुत्र को पूरी तरह प्राप्त थे। बाल्यावस्था में ही एक छप्पय की रचना कर इन्होंने अपने पिता से सुकवि होने का आशीर्वाद प्राप्त किया था। इनकी शिक्षा का विधिवत प्रबंध घर पर ही किया गया, जहां इन्होंने अंग्रेजी, संस्कृत और हिंदी का अध्ययन किया। इनकी आरंभिक रचनाएं कलकत्ता, वर्तमान में कोलकाता से प्रकाशित होने वाले वैश्योपकारक पत्र में छपती थी। आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी के संपर्क में आने के बाद इनकी प्रतिभा प्रस्फुटित हुई और इनकी रचनाएं सरस्वती में छपने लगी। साकेत महाकाव्य के सृजन पर इनको हिंदी साहित्य सम्मेलन द्वारा मंगला प्रसाद पारितोषिक से सम्मानित किया गया। इनकी साहित्यिक उपलब्धियों के कारण ही आगरा तथा इलाहाबाद विश्वविद्यालय द्वारा इनको डी लिट की मानद उपाधि से विभूषित किया गया था। इनकी साहित्य सेवा के कारण ही भारत सरकार इन्हें पद्म भूषण से सम्मानित किया था। ये राज्यसभा के लिए दो बार मनोनीत किए गए। जीवन के अंतिम समय तक ये साहित्य सृजन करते रहे। सरस्वती का यह महान साधक 12 दिसंबर 1964 ईस्वी को पंचतत्व में विलीन हो गया। रचनाएं गुप्त जी की 40 मौलिक तथा 6 अनुदित पुस्तकें प्रकाशित हुई हैं। इनमें से प्रमुख है भारत भारती, रंग में भंग, जयद्रथवध, पंचवटी, अनघ, हिंदू, गुरुकुल, अलंकार, साकेत, यशोधरा, मंगलघट, नहुष, कुराण गीत, द्वापर, विष्णुप्रिया, दिवोदास, मेघनादवध, विहरणी ब्रजांगना, जय भारत, सिद्धराज, झंकार, पृथ्वीपुत्र, प्लासी का युद्ध आदि।
साहित्य में स्थान। मैथिलीशरण गुप्त भारतीय संस्कृति के अमर गायक, उद्धट प्रस्तोता और सामाजिक चेतना के प्रतिनिधि कवि थे। इन्हें राष्ट्रकवि होने का गौरव प्राप्त है। गुप्त जी खड़ी बोली के उन्नायकों में प्रधान हैं। इन्होंने खड़ी बोली को काव्य के अनुकूल भी बनाया है और जन रुचि को भी उसकी ओर प्रवृत्त किया। अपनी रचनाओं में गुप्त जी ने खड़ी बोली के शुद्ध, परिष्कृत और तत्सम बहुल रूप को ही अपनाया है। इनकी भाषा भावों के अनुकूल है तथा काव्य में अलंकारों के सहज स्वाभाविक प्रयोग हुए हैं। सादृश्यमूलक अलंकार इनके सर्वाधिक प्रिय अलंकार हैं। हिंदी की आधुनिक युग की समस्त काव्य धाराओं को गुप्त जी ने अपने साहित्य में अपनाया है। इनके द्वारा प्रयुक्त की गई प्रमुख शैलियाँ हैं विवरणात्मक, प्रबंधात्मक, उपदेशात्मक, गीति तथा नाट्य। मुक्तक एवं प्रबंध दोनों काव्य शैलियों का इन्होंने सफल प्रयोग किया है। इनकी रचनाओं में छंदों की विविधता दर्शनीय है। सभी प्रकार के प्रचलित छंदों जैसे हरिगीतिका, बसंत तिलका, मालिनी, घनाक्षरी, द्रुत विलंबित आदि में इनकी रचनाएं उपलब्ध। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के शब्दों में आप निस्संदेह हिंदी भाषी जनता के प्रतिनिधि कवि कहे जा सकते हैं। तो बच्चों, आशा ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी। अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें।